Hey everyone, welcome to Abhimanu IAS. I hope you all are doing great. My name is Akshay Soni, your reasoning mentor. And today in this session that is for अभ्यास 2.0 जो कि हरियाणा सिविल सर्विसेज 2024 के लिए आज के इस रीजनिंग के सेशन में हम डिस्कस करेंगे, एक प्रैक्टिस सेशन रहेगा और इसमें आज हम डिस्कस करेंगे सिलॉग्स के कुछ क्वेश्चन, ठीक है। तो एक टाइप का आपका रिवीजन सेशन है, ठीक है। तो आपने भी साथ ही साथ अपने जो जो भी इस वीडियो को जो व्यू कर रहा है वो आप साथ ही साथ क्वेश्चन को ट्राई करें, ठीक है, और चेक करें कि आप कितने क्वेश्चन इसमें कर पा रहे हो, ठीक है। तो सेशन को शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका ये प्रैक्टिस सेशन और सेशन नंबर सेवनटीन है, ठीक है, रीजनिंग का। और जैसे कि आपको पता है कि हरियाणा सिविल सर्विसेज के लिए abhimanu IAS जो कि HCS preparation के लिए नंबर वन इंस्टीट्यूट है, इसने फोर्टी वन प्लस सिलेक्शन दी है ट्वेंटी ट्वेंटी वन में और ट्वेंटी सेवन प्लस सिलेक्शन दी है ट्वेंटी ट्वेंटी टू में, ठीक है। और इस फास्ट ट्रैक बैच में आपको क्या क्या मिल रहा है, आपको offline class, online class, C SAT class, PDF notes, test series and mentorship, ये सभी आपको इसमें अवेलेबल हो रही हैं, ठीक है। तो अभी हमारा सेशन यहाँ से शुरू है। देखिए पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है कि ऑल कैरेट्स आर बर्ड्स, ये स्टेटमेंट है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, वेन डायग्राम बनाना है। ऑल कैरेट्स आर बर्ड्स, तो जितने भी कैरेट्स हैं, कैरेट्स इस तरह से जितने भी हैं, ठीक है, आप फुल भी लिख सकते हैं इसमें और इसमें आप इसको शॉर्ट फॉर्म में भी लिख सकते हैं, जैसे कि मैं इसको सी लिख देता हूँ, ऑल कैरेट्स आर बर्ड्स, ठीक है। सम टेलीफोन्स आर कैरेट्स, कुछ टेलीफोन्स कैरेट्स हैं, और आगे ऑल बेडशीट्स आर टेलीफोन, जितने भी बेडशीट्स हैं वो टेलीफोन है। तो मैंने बी से इसको रिप्रेजेंट कर दिया, ये बर्ड आ गया और यहाँ पे ये बेडशीट आ गया, ठीक है। तो अभी यहाँ पे कंक्लूजन क्या क्या दिए गए हैं, इसमें चार कंक्लूजन है, हमें बताना है कि कौन कौन से कंक्लूजन है, ठीक है। मैंने इसको पांच कंक्लूजन वाला ही इसमें किया हुआ है, ठीक है, ताकि आपको इसमें से समझ आंसर जो है पांच वाले हैं। एक तो आता है उसमें कि नॉट अटेम्प्टेड, बट हम क्या करेंगे इसमें इन पांच कंक्लूजन के थ्रू ही इसको डिस्कस करेंगे। पहला देखिए, ऑल बेडशीट्स आर बर्ड्स, क्या सभी बेडशीट्स बर्ड हैं? ये बी का बर्ड से क्या रिलेशन है, नहीं कनेक्टेड है, ठीक है, ना कनेक्ट हो, अगर किसी भी तरह से टच नहीं कर रही या एक सर्कल दूसरे सर्कल के बीच में नहीं है या किसी लाइन के थ्रू उनको टच नहीं किया जा रहा, तो उसका मीनिंग है कि इनके बीच में रिलेशन नहीं पता। जब रिलेशन ना पता हो तो उनका कंक्लूजन जो होगा वो गलत आएगा, चाहे वो पॉजिटिव मैनर में हो चाहे नेगेटिव मैनर, बट किस केस में जब वो डेफिनेट बनेंगे, ठीक है। अभी ये डेफिनेट कंक्लूजन है, डेफिनेट कंक्लूजन को हम कैसे पहचानेंगे, उसमें आपको इज या आर दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, सभी बेडशीट बर्ड हैं ऐसा बोला गया है, ठीक है। अगर ऐसा होता सभी बेडशीट बर्ड हो सकते हैं तो पॉसिबिलिटी होता, पॉसिबिलिटी क्या होता है, जब दोनों के बीच में रिलेशन नहीं पता तो पॉसिबिलिटी सही होती है, वैसे ये क्या है, गलत। आगे देखिए, सम बेडशीट्स आर बर्ड, कुछ बेडशीट बर्ड है, अब नहीं पता रिलेशन तो ये गलत है।
सम बर्ड्स आर टेलीफोन, कुछ बर्ड्स टेलीफोन है, बर्ड का कुछ रिलेशन टेलीफोन के साथ है। तो देखिए यहाँ पे इतना पोर्शन जो है ये सम पोर्शन है बर्ड और टेलीफोन के बीच में, तो ये ऑक्यूपाई हो रहा है, तो इसका मीनिंग है कि ये सम रिलेशन में बन रहे हैं। आगे देखिए ऑल टेलीफोन आर बर्ड, जितने भी टेलीफोन है वो बर्ड है, तो क्या ऐसा बन रहा है? नहीं, ठीक है। तो इसमें क्या बनेगा, ये गलत बनेगा। तो इसका मीनिंग क्या है, हमारे पास तीसरा ही कंक्लूजन सही बन रहा है, इसका मीनिंग है कि ओनली थ्री फॉलो, तो ऑप्शन सी इसका आंसर बनेगा, ठीक है। तो ये समझ आया आपको। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। ये क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए मैनी, मैनी वर्ड का क्या मीनिंग है, मैनी बहुत सारे, ठीक है। ऑल का, ऑल में क्या क्या चीज़ें आती हैं वो मैं आपको बताता हूँ, बता देता हूँ। सम में क्या क्या चीज़ें आती हैं, नो में क्या आती हैं और सम नॉट में क्या आता है। देखिए ऑल में जो होगा, ऑल में आएगा ईच, एवरी, एनी, ठीक है। कोई नेम आ गया अगर तो ये भी आया, ठीक है। और ओनली वर्ड, ठीक है, सिर्फ ओनली, ओनली फ्यू जो होगा वो आ, इसमें आता है, हमारे सम में आता है, बट ओनली में क्या होता है, कंडीशन होती है, ठीक है। आगे देखिए इसमें सम की अगर हम बात करें तो सम में क्या आता है, सम में आता है फ्यू, अ फ्यू, ठीक है। फिर आएगा ओनली फ्यू, ओनली फ्यू है और ओनली एक कंडीशन होती है, कंडीशन लगाएगा सिर्फ कुछ ही, ठीक है। फिर आएगा इसमें एटलीस्ट, ठीक है, मैनी, तो इस तरह से होंगे, ठीक है। या आपको परसेंटेज किस में दी है, वन परसेंट से लेके जो है नाइन्टी नाइन परसेंट तक आपको दिया है, तो ये आएगा। इसी तरह से इसमें हंड्रेड परसेंट अगर लिखा हो तो उसका मीनिंग क्या होगा, वो ऑल बनेगा। अब हम बात करते हैं नो की, तो नो के लिए आपने याद रखना है none, no one, all, not, ठीक है। तो ये सभी आते हैं, या इसकी जगह आपको ज़ीरो परसेंट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और उसी तरह से सम नॉट की अगर हम बात करें तो सम नॉट में क्या क्या इंक्लूड होगा, इसका आता है हार्डली, स्केर्सली, सेल्डम, ये तीन वर्ड आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है, जो कि सम नॉट को रिप्रेजेंट करते हैं। अब ये तो बात ही आपके कि किस तरह से वर्ड्स को रिप्रेजेंट किया जाता है, इसमें कौन से कीवर्ड को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। बट अब हम बात करते हैं यहाँ पे कि इस क्वेश्चन में क्या गिवन है। जैसे many CPU, many CPUs are keyboard, बहुत सारे सीपीयूज क्या हैं, कीबोर्ड। तो बहुत सारे मतलब क्या है, इसमें सम का केस आएगा, बहुत सारे मतलब ये बिल्कुल ऐसे हो सकता है थोड़ा सा पोर्शन बच सकता है, बट हमें ये नहीं पता कि कंप्लीट है। तो क्या आएगा, सीपीयू का रिलेशन जो है कीबोर्ड से इस तरह से बन रहा है, ठीक है। और आगे देखिए इसमें अगला है नो कीबोर्ड इज माउस, कोई भी कीबोर्ड माउस नहीं है, तो ये माउस के साथ यहाँ पे रिलेशन आ गया। और आगे है ऑल माउसेज आर सीपीयू। अब देखिए यहाँ पे हमने इसको बनाया, ये हमें इसके अंदर डालना पड़ेगा, ठीक है। जितने भी माउस है ये क्या है, ये सीपीयू है, तो हमें इसमें माउस को यहाँ पे इधर डालना पड़ेगा। ये माउस आ गया, और माउस का रिलेशन किससे आ रहा है, सीपीयू से, कीबोर्ड से। तो अब देखिए कीबोर्ड के साथ क्या है, पूरा नेगेटिव, और माउस जितना भी है वो सीपीयू के बीच में आ रहा है। तो अब आप देख सकते हैं कि इस कीबोर्ड का सीपीयू के लिए क्या रिलेशन बना है, ये सम है, ठीक है, और सीपीयू का कुछ हिस्सा ये बन रहा है और ये नेगेटिव बन रहा है किसके लिए, कीबोर्ड के लिए, तो इसमें सम नॉट भी बनेगा। तो एक कुछ हिस्सा सम है, कुछ हिस्सा सम नॉट भी बन रहा है, ठीक है। तो इसमें दो चीज़ें हैं। अब देखिए यहाँ पे पहला क्या है, सम कीबोर्ड्स आर सीपीयू, कुछ कीबोर्ड सीपीयू, कीबोर्ड का कुछ हिस्सा सीपीयू बन रहा है, यस बन रहा है। सेकंड देखिए ऑल सीपीयूज आर माउस, क्या सभी सीपीयू माउस हैं? सीपीयू का कुछ ही हिस्सा माउस बन रहा है, बट यहाँ पे उल्टा दिया है इन्होंने, तो इसलिए क्या आएगा, ये गलत आएगा, ठीक है। आगे देखिए नो माउस इज कीबोर्ड, कोई भी माउस कीबोर्ड नहीं है, कोई भी माउस कीबोर्ड नहीं है। जितने देखिए नो कीबोर्ड इज माउस, तो इसका रिवर्स में आएगा नो माउस इज कीबोर्ड, तो ये सही बनेगा, ठीक है। तो पहला और तीसरा इसमें सही है। और साथ ही देखिए सम माउस इज कीबोर्ड, क्या माउस का कीबोर्ड से कुछ रिलेशन है? नहीं, पर इसमें जो है पूरा नेगेटिव है, तो उसमें जब नेगेटिव रिलेशन बने और पॉजिटिव कंक्लूजन आए तो कंक्लूजन क्या होता है, गलत। इसका मीनिंग है फर्स्ट और थर्ड जो होंगे हमारे सही बनेंगे, तो ऑप्शन बी इसका आंसर बनेगा, ठीक है। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या गिवन है, some dews are drops, all drops are stones, some dews are drops, कुछ ड्यूज जो हैं वो ड्रॉप्स हैं और सभी ड्रॉप्स क्या हैं, सॉरी ये हमने यहाँ पे इसका इस तरह से बनाना कि कुछ ड्यूज ड्रॉप्स हैं और सभी ड्रॉप्स क्या हैं, स्टोन्स। तो इस तरह से डायग्राम बनेगा। अब आप देख सकते हैं इसमें कि ड्यूज का रिलेशन ड्रॉप से तो सम है ही, ड्यूज का कुछ रिलेशन स्टोन से भी बन रहा है, ठीक है, और स्टोन्स का भी कुछ पार्ट ड्यूज ड्रॉप्स बन रहा है, स्टोन का कुछ पार्ट ड्यूज भी बन रहा है, ठीक है। तो ये हमारे पास बन रहा है। अब कंक्लूजन देखते हैं। पहला है at least some dews are stones, कम से कम कुछ, कम से कम कुछ मतलब क्या है, सम में ही आएगा एटलीस्ट वर्ड, कम से कम कुछ ड्यू स्टोन्स है, कुछ ड्यू स्टोन्स है तो ये सही बनेगा, ठीक है। सेकंड देखिए at least some stones are drops, at least some stone, कम से कम कुछ स्टोन्स जो है ड्रॉप्स है, तो स्टोन्स का कुछ हिस्सा ये ये ड्रॉप्स तो बन ही रहा है, ठीक है। तो ये दोनों के दोनों क्या बनेंगे, दोनों के दोनों सही है, तो इसका मीनिंग क्या है, both one and two are true, दोनों के दोनों फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। बट देखिए आपको जरूरी नहीं है कि इसमें फॉलो करने वाला ही क्वेश्चन बने, आपको ऐसा भी बन सकता है कि फाइंड आउट करो उसमें से इनकरेक्ट कौन सा है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन भी बन सकता है।
चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैसे कि इस क्वेश्चन में क्या गिवन है, इस क्वेश्चन में गिवन है कि ऑल एनिमल्स आर बिग, जितने भी एनिमल्स हैं वो बिग हैं। तो ये एनिमल्स हमने इस तरह से लिख लिया, ये सभी बिग हैं तो बिग के सर्कल में आ रहे हैं, ठीक है। फिर है ऑल बिग आर स्काई, जितने भी बिग हैं वो स्काई है, तो इस तरह से ये तीनों एक दूसरे के साथ जो है बन रहे हैं। जब अंदर से बाहर की तरफ देखेंगे, आपको मैं थोड़ा सा कॉन्सेप्ट भी रिवाइज करवाता हूँ। अंदर से बाहर क्या आएगा, इसमें ऑल और सम बनेगा, ठीक है। देखिए एनिमल जितने भी हैं वो बिग का पार्ट है, तो एनिमल का थोड़ा सा हिस्सा ये भी बिग का पार्ट होगा। एनिमल जितने भी है वो स्काई का पार्ट है, एनिमल का थोड़ा सा हिस्सा वो भी स्काई आएगा। एनिमल बिग जो है जितना भी है वो स्काई का पार्ट है, तो थोड़ा सा हिस्सा वो भी स्काई बनेगा। बाहर से अंदर देखें तो क्या बनेगा, सिर्फ सम, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे आपको दोनों ही डेफिनेट कंक्लूजन दिए गए। तो पहला कंक्लूजन देखते हैं, नो एनिमल is sky, कोई भी एनिमल स्काई नहीं है। अब रिलेशन क्या है, रिलेशन पॉजिटिव है, एक सर्कल दूसरे सर्कल के बीच में आ रहा है, बट यहाँ पे कंक्लूजन क्या दिए, कंक्लूजन तो नेगेटिव है ना, नो वर्ड का यहाँ पे इंक्लूजन है, तो ये क्या बनेगा, ये गलत बनेगा। आगे देखिए, at least some animals are sky, कम से कम कुछ एनिमल स्काई हैं, कम से कम कुछ एनिमल स्काई हैं, बन रहा है ना। एनिमल जितना भी पार्ट है वो स्काई का पार्ट है, और एनिमल का थोड़ा सा हिस्सा इसको देखें तो वो भी स्काई का पार्ट है, तो क्या आएगा, ये सेकंड तो हमारा सही बन रहा है, इसका मीनिंग है कि ओनली सेकंड फॉलो, ठीक है, तो सेकंड आपका सही बनेगा, ठीक है। I hope आपको ये रिवाइज भी हो रहा होगा और आप इनको अच्छे से कर भी पा रहे होंगे, ठीक है। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन में गिवन है यहाँ पे कि some squares are circle, no circle is triangle, no line is square, ठीक है। सम स्क्वायर्स, कुछ स्क्वायर्स सर्कल हैं, ये सर्कल और स्क्वायर का ये यहाँ पे सम में रिलेशन है, यहाँ पे दोनों म्यूचुअली शेयर हो रहे हैं, ठीक है। आगे दिया है नो सर्कल इज ट्राइंगल, कोई भी सर्कल ट्राइंगल नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पे ट्राइंगल आ गया। और आगे है नो लाइन इज स्क्वायर, कोई भी लाइन स्क्वायर नहीं है, तो यहाँ पे लाइन का रिलेशन स्क्वायर से इस तरफ से बन रहा है, ये लाइन है, ठीक है। पहला कंक्लूजन देखते हैं, some triangles is not circle, कुछ ट्राइंगल सर्कल नहीं, ट्राइंगल का कुछ हिस्सा सर्कल नहीं। अब देख सकते हैं इनमें दोनों में नेगेटिव रिलेशन बन रहा है, इस ये हिस्सा इसके लिए नेगेटिव और ये हिस्सा इसके लिए नेगेटिव है। अब मान के चलते हैं इसमें छोटे छोटे एलिमेंट्स हैं, ठीक है, तो उसमें बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, तो ये भी क्या होंगे, ये भी इसके लिए नेगेटिव होंगे। इसी तरह से इसके भी थोड़े थोड़े छोटे छोटे एलिमेंट्स हैं, वो भी नेगेटिव होंगे। तो आपने याद रखना है कि डेफिनेट के केस में जहाँ पे भी नो ट्रू है वहाँ पे सम नॉट भी ट्रू होगा, तो क्या होगा, इसका थोड़ा सा हिस्सा वो भी नेगेटिव होगा, किसके लिए, सर्कल के लिए। तो पहला तो सही है। सेकंड देखिए, some square is not line, कुछ स्क्वायर लाइन नहीं है, कुछ स्क्वायर लाइन नहीं है, तो ये भी इसी तरह से दिया है कि स्क्वायर का कुछ हिस्सा लाइन नहीं है, तो ये बन रहा है, ठीक है। लाइन का स्क्वायर के लिए नेगेटिव था, तो स्क्वायर का भी लाइन के लिए नेगेटिव रिलेशन है, तो दोनों को दोनों सही बन रहे हैं, तो क्या आएगा, बोथ वन एंड टू फॉलो, ठीक है। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है।
अब ये क्वेश्चन है, देखिए मैंने आपको आ, कुछ मैंने क्वेश्चन डेफिनेट के करवाया, अब हमारे पॉसिबिलिटी के। तो पॉसिबिलिटी का मैं थोड़ा सा आपको रिवाइज करवा दूं। पॉसिबिलिटी क्या होता है? पॉसिबिलिटी जहाँ पे भी जो पोर्शन हमारे पास हंड्रेड परसेंट ऑक्यूपाइड है, हंड्रेड परसेंट ऑक्यूपाइड होगा कौन सा? एक तो होगा आपका ऑल, ऑल के केस में जिस एलिमेंट के लिए ऑल पता है, और दूसरा होगा जिस केस में जिस एलिमेंट के लिए हमें नो पता है, मतलब कंप्लीटली नेगेटिव है, तो उनके केस में तो कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं होगी, नो पॉसिबिलिटी या ज़ीरो पॉसिबिलिटी। मैं ज़ीरो कर देता हूँ क्योंकि नो एक कीबोर्ड कीवर्ड है, तो उसमें आएगा ज़ीरो पॉसिबिलिटी, ठीक है। पहला तो पार्ट ये आपने याद रखना है। सेकंड आपने याद रखना है कि हाफ ऑक्यूपाइड है। हाफ ऑक्यूपाइड क्या होता है? हाफ क्या होगा, पॉजिटिव होगा या हाफ नेगेटिव होगा। तो हाफ अगर पॉजिटिव है तो उसके केस में क्या होगा, मतलब सम रिलेशन है, तो सम रिलेशन में आपको याद रखना है कि थोड़ा पॉजिटिव है, थोड़े पॉजिटिव से पूरा पॉजिटिव किया जा सकता है और थोड़े पॉजिटिव से थोड़ा नेगेटिव भी हो सकता है, ठीक है। तो इसमें आपने याद रखना है कि सम से बन सकता है ऑल और सम से सम नॉट भी बन सकता है, ठीक है। बस आपने मेरी चीज़ को, मेरे जो मैंने बात आपको कही उसी चीज़ को याद रखना है, ठीक है। थर्ड, इसमें हाफ ऑक्यूपाइड आपका सम नेगेटिव भी होता है, तो सम नेगेटिव से आपने याद रखना है कि थोड़ा नेगेटिव है, थोड़ा सा नेगेटिव है, उससे कंप्लीट नेगेटिव बन सकता है, ठीक है। और थोड़े नेगेटिव से थोड़ा पॉजिटिव भी बन सकता है, दैट इज सम। तो इसमें क्या आएगा आपका, या तो ये बन, ये जो हो गया आपके पॉसिबिलिटीज बनेगी, ठीक है। अब आपने ध्यान रखना है कि जो ऑलरेडी आपको स्टेटमेंट में ही गिवन है वो कंक्लूजन में आ जाए तो वो गलत होता है, ठीक है, पॉसिबिलिटी उसकी। और साथ ही साथ आपको जो ऑलरेडी हमें एग्जिस्ट करती है चीज, जैसे कि सम ही ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है रिलेशन, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग रिलेशन है वो पॉसिबिलिटी में क्या होगा, वो गलत बनेगा, ठीक है। और इसमें आपने याद रखना है जिसके बारे में हमें कुछ नहीं पता, जैसे कि अननोन रिलेशन बनता है, ठीक है, अननोन रिलेशन जब बनेगा तो उसके केस में होगा जितना भी डेफिनेट होगा, all definite false, all possibility true, जितने भी पॉसिबिलिटीज बनेगी ये सभी ट्रू आएंगी, ठीक है, all definite false, all possibility true, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें यहाँ पे मैंने आपको बताई, एक बार इनको गो थ्रू कर लेना, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप, ठीक है। प्रीवियस भी जो भी मैंने बताया, आप वीडियो को पीछे करके आप उसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जो भी मैंने उसमें कीवर्ड बताए थे। अब देखिए इसमें हमें इस क्वेश्चन को करना है, तो क्वेश्चन में क्या क्या चीज़ें गिवन है। सबसे पहले हम इसका डायग्राम बनाएंगे। ऑल जैकेट्स आर कार्डिगन, जितने भी जैकेट्स हैं वो कार्डिगन है। अब देखिए जितने भी जैकेट्स हैं वो कार्डिगन है, तो कार्डिगन के लिए मैंने यहाँ पे कार लिख दिया, ठीक है। आगे देखिए नो शर्ट इज जैकेट, कोई भी शर्ट जैकेट नहीं है, शर्ट का रिलेशन जैकेट से कंप्लीटली नेगेटिव है। और आगे है सम शर्ट्स आर कैप्स, कुछ शर्ट्स कैप्स बन रही हैं।
ये कैप्स है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसमें दो तरह से सम नॉट बन रहा है। एक बन रहा है देखिए कार कार्डिगन का कुछ हिस्सा जैकेट है और ये क्या है, ये नेगेटिव है शर्ट के लिए, तो इसकी तरफ से कार्डिगन की तरफ से अगर हम देखें शर्ट के लिए तो ये क्या आएगा, सम नॉट बनेगा, ठीक है, क्योंकि इसका थोड़ा सा हिस्सा नेगेटिव है फॉर शर्ट। उसी तरह से अगर हम देखें यहाँ पे कैप्स का रिलेशन, अब देखिए इसमें भी मैं यही येलो से सॉरी ब्लू से इसको कलर कर देता हूँ, तो इसमें कैप्स का कुछ हिस्सा शर्ट है, क्योंकि ये नेगेटिव है किसके लिए, जैकेट के लिए, तो क्या आएगा, कैप्स का थोड़ा सा हिस्सा जो कि इसमें ऑक्यूपाइड है वो भी क्या होगा, नेगेटिव हो जाएगा जैकेट के लिए। तो कार्डिगन टू शर्ट नेगेटिव है, थोड़ा नेगेटिव, और कैप्स टू जैकेट ये भी थोड़ा नेगेटिव है, तो दोनों का इस तरह से रिलेशन बन रहा है। बट अगर आप देखें यहाँ पे शर्ट का कार्डिगन से रिलेशन नहीं पता, ठीक है, कैप्स का कार्डिगन के लिए रिलेशन नहीं पता। आगे देखिए जैकेट का कैप्स के लिए रिलेशन नहीं पता, कार्डिगन का कैप्स के लिए रिलेशन नहीं पता, तो उनमें क्या आएंगे, उनमें पॉसिबिलिटीज बनेगी, सिर्फ पॉसिबिलिटी। अब देखिए पांचों के बारे में कंक्लूजन जो है आपका पॉसिबिलिटी में, देखिए पहला, all cardigan being jackets is a possibility, सभी कार्डिगन जैकेट्स हो सकते हैं, ऐसी पॉसिबिलिटी है। तो देखिए मैंने आपको बताया था कि थोड़ा इसमें ऑक्यूपाइड है अगर हिस्सा तो उसको पूरा ऑक्यूपाई किया जा सकता है, सम से ऑल बन सकता है। तो उसमें सम रिलेशन है कार्डिगन टू जैकेट, तो उसमें ऑल बनाया जा सकता है, तो क्या होगा, ये आपका पहला सही बनेगा। सेकंड देखिए, all jackets being shirt is a possibility, jackets और शर्ट के बीच में क्या है, हंड्रेड परसेंट रिलेशन है, मतलब हंड्रेड परसेंट नेगेटिव रिलेशन है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो रिलेशन ऑलरेडी इसमें बन रहा है उसकी वजह से कौन कौन से कौन कौन से ऐसे एलिमेंट है जो पॉसिबिलिटी शो नहीं करेंगे। जैकेट से कार्डिगन के लिए अगर हम रिलेशन देखें तो वहाँ पे क्या होगा, पूरा जितना भी जैकेट है वो कार्डिगन के बीच में, उस वजह से पॉसिबिलिटी क्या होगी, जीरो, ठीक है। वो जैकेट का शर्ट के लिए, शर्ट का जैकेट के लिए, इसमें हमें सब कुछ पता है, पूरा नेगेटिव है, उस वजह से वो पॉसिबिलिटी क्या बनेगी, जीरो बनेगी। आगे देखिए, all cardigan being shirt is a possibility, सभी कार्डिगन शर्ट के बीच में आ सकते हैं, ऐसी पॉसिबिलिटी है। बट इसको रोक रही है ना एक चीज, क्या चीज रोक रही है, थोड़ा नेगेटिव हिस्सा, थोड़ा नेगेटिव हिस्सा रोक रहा है इसको इसके अंदर जाने से, पूरा जो है पॉजिटिव बनने से, इस वजह से क्या होगा, ये भी गलत बनेगा। आगे देखिए, all caps being cardigan is a possibility, सभी कैप्स को मैं कार्डिगन के बीच में रख सकता हूँ। तो देखिए अब इसमें अगर मैं इसको ऐसे फिट करके रखूँ, ये आ गया यहाँ पे जैकेट, जैकेट का रिलेशन शर्ट से, ठीक है, और ये कार्डिगन है और इसी के साथ में कैप्स है। अगर मैं ऐसे इसको प्लेस करता हूँ मान लो, तो मैं शर्ट को भी इसके बीच में प्लेस कर पा रहा हूँ और कैप्स को भी इसके बीच में प्लेस कर पा रहा हूँ। तो इसमें मेरे पास ऐसा कोई भी रिलेशन नहीं है जिसके थ्रू इसमें बता पाऊँ कि इनका जो है रिलेशन यहाँ पे पॉसिबिलिटी में नहीं बन पाई, ये पॉसिबिलिटी गलत होगी, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पे आप क्या, क्योंकि इसको इजीली इस पर रख पा रहे हैं तो क्या होगा, ये पॉसिबिलिटी सही आएगी। सिंपली आप देखो यहाँ पे शर्ट का रिलेशन हमें सिर्फ जैकेट तक पता है, कैप्स का सिर्फ जैकेट तक पता है और इसका कार्डिगन तक नहीं पता, तो क्या होगा, पॉसिबिलिटीज आपकी सही बनेगी। Some cardigan being caps is a possibility, कार्डिगन का थोड़ा सा नेगेटिव था, ठीक है, थोड़ा नेगेटिव है तो उससे पूरा नेगेटिव हो सक हो सकता है, पहली पॉसिबिलिटी। दूसरी है उस थोड़े नेगेटिव से थोड़ा पॉजिटिव भी बन सकता है। तो ये ऐसे इस तरह से रिलेशन में आ सकते हैं ना कि ये कार्डिगन है, कार्डिगन के अंदर जैकेट, और जैकेट का रिलेशन जो है कम्प्लीटली नेगेटिव है शर्ट के लिए, ठीक है, ये शर्ट बन गया और शर्ट का थोड़ा सा हिस्सा ये कैप के बीच में, तो ये कैप्स जो है कार्डिगन के साथ भी इसमें थोड़े से पॉजिटिव रिलेशन में आ सकती है, ऐसा बन सकता है। तो सिंपली आपने याद रखना है, थोड़ा नेगेटिव है तो उससे पूरा नेगेटिव हो सकता है, थोड़ा नेगेटिव से थोड़ा पॉजिटिव भी किया जा सकता है। तो क्या बनेगा, ये हमारा सही बनेगा। तो क्या आएगा, कौन सी ऑप्शन बन रही है इसमें, पहला तो सही बन रहा है, फोर्थ और फिफ्थ भी इसमें सही बन रहा है, तो आपकी ऑप्शन बी इसमें बनेगी, ठीक है। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको हम जो है इस तरह से डिटेल में नहीं करेंगे सॉल्व, इसको सिंपली इसमें डिस्कस करेंगे। देखिए यहाँ पे all tables are boards, broads sorry boards, all table, जितने भी टेबल्स हैं वो बोर्ड्स uh, हैं, ऑल टेबल्स आर बोर्ड्स, ठीक है। ऑल मार्कर्स आर बोर्ड्स, तो मार्कर भी क्या है, मार्कर भी बोर्ड है, उसमें मैं छोटा कर लेता हूँ, ऑल मार्कर्स आर बोर्ड्स, और आगे क्या है, ऑल बोर्ड्स आर पेपर्स, जितने भी बोर्ड्स हैं ये पेपर्स हैं, ठीक है। अब आप देख सकते हैं इसमें कि रिलेशन क्या बना है, अंदर से बाहर तो पॉसिबिलिटी नहीं चलेगी, बाहर से अंदर ही चलेगी, और पॉसिबिलिटी आपको टी और एम के बीच में भी देखने को मिलेगी, ठीक है। तो पहले देखिए यहाँ पे all tables being marker is a possibility, सभी टेबल मार्कर हो सकते हैं, ऐसी पॉसिबिलिटी है। जब हमें रिलेशन ही नहीं पता तो पॉसिबिलिटी सही बनेगी। आगे है no marker being table is a possibility, marker का टेबल से रिलेशन ही नहीं पता तो पॉसिबिलिटी ये भी सही बनेगी। आगे देखिए all tables being paper is a possibility, सभी टेबल पेपर हैं ऐसी पॉसिबिलिटी है, बट वो तो पहले से ही अंदर है ना, तो पॉसिबिलिटी तो उसकी बनेगी ना, क्योंकि पहले से एग्जिस्ट कर रहा है, तो इसलिए पॉसिबिलिटी गलत। आगे है some papers being marker is a possible, paper का कुछ हिस्सा ऑलरेडी मार्कर है, तो वो जो पहले से एग्जिस्ट करती है उसको पॉसिबिलिटी तो उसकी गलत बनेगी। आगे है some tables being marker is a possibility, कुछ टेबल्स मार्कर हैं ऐसी पॉसिबिलिटी है, इनके बीच में रिलेशन ही नहीं पता तो पॉसिबिलिटी सही बनेगी। अब देखिए पहला, दूसरा और पांचवा, पहला, दूसरा और पांचवा आपको कौन सा मिल रहा है, ऑप्शन ई में देखने को मिल रहा है, ठीक है। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, इस क्वेश्चन में आपको गिवन है कि सम ग्रीन आर रेड. अगर आप ध्यान से देखिए इसमें क्या बताया, यहाँ पे इनकरेक्ट भी बताया, इनकरेक्ट भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो पहले इसमें देखिए सम ग्रीन आर रेड, कुछ ग्रीन रेड है, और आगे है सम रेड आर ब्लैक, कुछ रेड ब्लैक है, और नो ब्लैक is violet, कोई भी ब्लैक वायलेट नहीं है। अब देखिए यहाँ पे आपके पास एक डायग्राम बन चुका है यहाँ पे सामने। अब इसको हम एनालाइज करते हैं और क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए यहाँ पे ब्लैक जितने भी हैं वो वॉयलेट के लिए नेगेटिव है, ठीक है, वॉयलेट भी ब्लैक के लिए नेगेटिव होंगे। बट देखिए रेड का कुछ हिस्सा ब्लैक के पास है और क्या बना ब्लैक क्योंकि नेगेटिव है वॉयलेट के लिए, आप देख सकते हैं यहाँ पे इसमें ऑक्यूपाई हो रहा है, ठीक है। ये रेड जो मार्क किया हुआ है ये आप सोच के चलो नेगेटिविटी है, नेगेटिविटी इसके पास भी आ गया किसके लिए, ये वॉयलेट के लिए, तो उस वजह से क्या होगा, ये सम नॉट बनेगा रेड टू वॉयलेट। बाकियों में इसमें सम सम रिलेशन है। जी टू बी देखेंगे तो इसमें क्या बना है, इसमें ये रिलेशन बना है इनडेफिनेट का मतलब पॉसिबिलिटी। अब देखिए नो वॉयलेट is black, कोई भी वॉयलेट ब्लैक नहीं है, तो इसमें रिलेशन बन रहा है ना, no black is violet, no violet is black, ठीक है। तो पहला आपका सही बन रहा है। सम ब्लैक आर रेड, कुछ ब्लैक रेड है तो बन रहा है, ऑक्यूपाई हो रहा है, ठीक है। Some red are not violet, मैंने आपको ये पहले ही बताया इसमें डिस्कस करके कि कुछ हिस्सा नेगेटिव है, तो ये भी आपका सही बनेगा। Some green are not red, green और रेड के बीच में क्या रिलेशन है, पॉजिटिव। पॉजिटिव रिलेशन होने की वजह से जो भी कंक्लूजन नेगेटिव होगा डेफिनेट के केस में वो गलत बनेगा, तो इसलिए क्या आएगा, इसमें से हमें क्या बताना था, इसमें देख कौन सी ऑप्शन आ रही है, इसमें से आपकी ऑल करेक्ट है, सेकंड है all are incorrect, only three, only four, तो हमें क्या बताना है इसमें, देखिए इसमें ओनली फोर बन रहा है, ठीक है, तो ये इनकरेक्ट वाला है इसमें से, तो ओनली फोर इसका आंसर बनेगा। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें भी आपको इनकरेक्ट ही फाइंड आउट करना है इसमें। तो इसमें सबसे पहला है all liquids are fluids, no liquid is solid, सभी लिक्विड्स क्या है, फ्लूइड्स, सभी लिक्विड्स फ्लूइड है, नो फ्लूइड is solid, कोई भी फ्लूइड सॉलिड नहीं है, ठीक है। तो पहला कंक्लूजन देखें, सम फ्लूइड्स आर लिक्विड, कुछ फ्लूइड्स लिक्विड है, तो ये बन रहा है ना, आप देख सकते हैं फ्लूइड का कुछ हिस्सा जो कि लिक्विड है यहाँ पे बन रहा है, ठीक है। अब आप देख सकते हैं इसमें यहाँ पे कैन दिया है, यहाँ पे कैन not दिया है, तो ये पॉसिबिलिटी वाले भी हैं, can can में या पॉसिबिलिटी वर्ड कोई भी आ सकता है, पॉसिबिलिटी को रिप्रेजेंट करने वाला, ठीक है। आगे है सम लिक्विड्स आर फ्लूइड, कुछ लिक्विड फ्लूइड है, कुछ लिक्विड फ्लूइड है, तो ये बन रहा है। लिक्विड का अगर देखिए कंप्लीट ही इसमें आ रहा है तो थोड़ा सा हिस्सा ये भी क्या आएगा, फ्लूइड के बीच में आएगा, तो ये सही बन रहा है, ठीक है। आगे है नो सॉलिड इज लिक्विड, कोई भी सॉलिड लिक्विड नहीं है, तो ये बन रहा है। देखिए यहाँ पे इसके बीच में फ्लूइड का जितना भी हिस्सा है वो नेगेटिव है सॉलिड के लिए, तो इसमें जितने भी अंदर जो है सब पार्ट्स होंगे जितने भी, वो भी क्या होंगे, नेगेटिव होंगे। सिमिलरली सॉलिड जो होगा, क्योंकि फ्लूइड के लिए नेगेटिव है तो उसके सब पार्ट्स के लिए भी नेगेटिव होगा, तो यहाँ पे ये थर्ड भी सही बन रहा है। ऑल आगे देखें, all solid can be fluid, सभी सॉलिड फ्लूइड हो सकते हैं। सॉलिड को अगर मैं फ्लूइड के साथ रिलेशन देखूं तो इसमें क्या रिलेशन बन रहा है, इसमें रिलेशन बन रहा है हंड्रेड परसेंट नेगेटिव। हंड्रेड परसेंट जहां पे भी आ गया उसका मीनिंग है पॉसिबिलिटी कोई भी नहीं बनेगी, तो इसका मीनिंग है कि ये गलत बन रहा है। Some fluids can not be solid, कुछ फ्लूइड सॉलिड नहीं है, नहीं हो सकते, तो ऑलरेडी हमें पता है ना कि नहीं हो सकते पहले से ही, तो उसमें से ये पॉसिबिलिटी गलत होगी। आगे देखें, सम फ्लूइड्स आर सॉलिड, कुछ फ्लूइड सॉलिड है, कुछ फ्लूइड सॉलिड है नहीं, वो तो पूरा नेगेटिव है, तो क्या आएगा, रिलेशन नेगेटिव कंक्लूजन पॉजिटिव, वो भी डेफिनेट में, तो वो क्या बनेगा, गलत। तो कौन कौन से इसमें से सही बन रहे हैं, तो पहले तीन सही हैं और लास्ट के जो तीन हैं वो गलत बन रहे हैं। अब देखते हैं इसमें कौन सी ऑप्शन आएगी। देखिए पहले ऑप्शन में है आइदर फोर और फाइव। देखिए ये फोर और फाइव आपके क्या बने, एलिमेंट सेम तो बन रहे हैं बट आपका एक पॉसिबिलिटी एक डेफिनेट, तो वो गलत बनेगा, ठीक है, वो आइदर और में नहीं बनेगा। आगे देखिए ओनली फोर इज इनकरेक्ट, तो ओनली फोर, तो ये फोर फाइव और सिक्स है, ठीक है। सेकंड इनकरेक्ट है, ऑल करेक्ट है, तो क्या आएगा इसमें से आएगा नन ऑफ दिस, क्योंकि हमें क्या चाहिए था, फोर फाइव और सिक्स जो है इनकरेक्ट थे और पहले तीन आपके करेक्ट थे, तो इनमें से हमें ऑप्शन चाहिए थे, ठीक है। चलिए अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें गिवन है यहाँ पे, ये आपका इसमें भी हमें इनकरेक्ट के बारे में ही बोला गया है, ठीक है, इनकरेक्ट, तो हमें इनकरेक्ट देखना है कि कौन कौन से बन रहे हैं। ऑल वॉचेज आर क्लॉक्स, ठीक है, आपको ध्यान रखना है, आपको जब रीड करना है क्वेश्चन को तो ऊपर आपको डायरेक्शन दी जाती है, डायरेक्शन में आपको जो भी गिवन होगा वहाँ पे फाइंड आउट करो फॉलो कौन सा कर रहा है, फाइंड आउट करो अन जो है इसमें इनकरेक्ट कौन सा है, डेफिनेटली फॉलो या डेफिनेटली नॉट फॉलोइंग, ऐसे आपको पूछा जाएगा उसमें। तो पहले देखिए यहाँ पे ऑल वॉचेज आर क्लॉक्स, जितने भी वॉचेज हैं वो क्लॉक्स हैं। और आगे सम क्लॉक्स आर डिजिटल, कुछ क्लॉक्स डिजिटल हैं। और आगे है some all digitals are fan, जितने भी डिजिटल हैं ये फैन है। अब आपने इसका कंक्लूजन देखना है। पहले देखिए some watches being digital is a possibility, watch का डिजिटल से रिलेशन नहीं पता तो क्या होगा, पॉसिबिलिटी सही। आगे है all fans being clock is a possibility, fan का क्लॉक से क्या रिलेशन है, थोड़ा पॉजिटिव रिलेशन है, थोड़े पॉजिटिव से कंप्लीट पॉजिटिव हो सकता है, थोड़ा मतलब सम, पूरा मतलब क्या हुआ, वो कंप्लीट मतलब ऑल, ठीक है, तो सम से ऑल बनाया जा सकता है, तो ये क्या बनेगा, ये हमारा सही बनेगा, ठीक है, सेकंड सही बन रहा है। All clocks being watches is possibility, clocks को वॉच में डाला जा सकता है, ऐसी पॉसिबिलिटी है। तो पहले देखिए रिलेशन क्या है, क्लॉक्स का कुछ हिस्सा वॉच है, ठीक है, तो कुछ मतलब सम पॉजिटिव है, तो सम पॉजिटिव से ऑल पॉजिटिव बन सकता है, तो ये आपका सही बनेगा, ठीक है। आगे देखिए no fan being clock is a possibility, कोई भी फैन क्लॉक नहीं है, ऐसी पॉसिबिलिटी है, बट देखिए इनमें जो है थोड़ा सा हिस्सा पॉजिटिव है, तो थोड़ा पॉजिटिव है वो कंप्लीट नेगेटिव होने से इसको रोकेगा, तो ये आपका फोर्थ कंक्लूजन जो होगा इसमें गलत बनेगा, ठीक है। तो अब देखिए इसमें से कौन सा कंक्लूजन आपका बन रहा है, देखिए क्योंकि फोर्थ ही आपका एक गलत बन रहा है, इनकरेक्ट बन रहा है, तो ऑप्शन सी में ओनली फोर इज इनकरेक्ट ये अब हमें मिल रहा है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा स्क्रीन पे है, ऑल टेबल्स आर बोर्ड, सभी टेबल बोर्ड्स हैं, all markers are board, all boards are paper. I think ये हमने पहले भी डिस्कस कर लिया है, तो इस क्वेश्चन को हम स्किप करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आ, ये है ऑल स्क्वायर्स आर रेक्टेंगल, सभी स्क्वायर्स क्या है, रेक्टेंगल, तो यहाँ पे सभी स्क्वायर्स रेक्टेंगल्स हैं।
ठीक है। और आगे है ऑल सर्कल्स आर रेक्टेंगल, जितने भी सर्कल हैं वो भी रेक्टेंगल हैं, ये सर्कल आ गया, ये भी रेक्टेंगल बन रहा है। सम रोम्बस आर रेक्टेंगल, कुछ रोम्बस जो है रेक्टेंगल बन रहे हैं। अब देख सकते हैं आप कि यहाँ पे रोम्बस का रिलेशन जो है सिर्फ रेक्टेंगल तक पता है, ना तो स्क्वायर तक पता है ना ही सर्कल तक। तो इसलिए क्या होगा इस केस में आपको इनमें rhombus to square, rhombus to circle ये नहीं पता रिलेशन, ना ही स्क्वायर और सर्कल के बीच में पता है, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हैं इसके कंक्लूजन, पहला कंक्लूजन है सम रेक्टेंगल्स आर सर्कल, ये सभी डेफिनेट में ही कंक्लूजन है। तो देखते हैं इसमें से कौन सा सही बनता है। सम रेक्टेंगल्स आर सर्कल, कुछ रेक्टेंगल सर्कल हैं, तो ये सर्कल तो है, रेक्टेंगल का कुछ हिस्सा सर्कल बन रहा है, तो इसमें सही बन रहा है। सम स्क्वायर्स आर रेक्टेंगल, कुछ स्क्वायर्स रेक्टेंगल है, तो कुछ रेक्टेंगल का जो है स्क्वायर का कुछ हिस्सा, ये अगर हम बात करें तो वो भी रेक्टेंगल, क्योंकि ये कंप्लीटली रेक्टेंगल के बीच में आ रहा है, तो ये भी सही बन रहा है। आगे है some rectangles are not rhombus, कुछ रेक्टेंगल रोम्बस नहीं है, बट यहाँ पे रिलेशन क्या है, रिलेशन सिर्फ पॉजिटिव ही पता है हमें, सिर्फ इतने ही हिस्से के बारे में पता है, बाकी हिस्से के बारे में क्या एक्टिविटी शो कर रहा है उसके लिए रोम्बस के लिए हमें नहीं पता। और ये भी चीज़ का ध्यान रखना कि बाकी जो हिस्सा है आपका वो क्या है, वो पॉसिबिलिटी रीजन है, तो वहाँ पे पॉसिबिलिटीज को चेक किया जाएगा, जबकि ये तो डेफिनेट कंक्लूजन है, तो हमें सिर्फ इतना सा पता जो कि पॉजिटिव है, और पॉजिटिव रिलेशन होने की वजह से कंक्लूजन जो भी नेगेटिव होगा वो गलत बनेगा, ठीक है। आगे है सम रेक्टेंगल्स आर स्क्वायर, कुछ रेक्टेंगल स्क्वायर्स हैं, तो रेक्टेंगल का कुछ हिस्सा स्क्वायर बन रहा है, ठीक है। ये हिस्से की अगर हम बात करें तो ये स्क्वायर बन रहा है, इसलिए क्या होगा, ये सही बनेगा। तो आप देख सकते हैं इसमें इनकरेक्ट जो बन रहा है आपका ओनली थ्री इज इनकरेक्ट, ठीक है, ऑप्शन बी इसका आंसर बनेगा। चलिए अब आपका ये थे हमारे कुछ क्वेश्चन, आई होप आपको आ, अच्छे से आपको समझ आ चुके होंगे। एक बार इनको गो थ्रू जरूर करना, और जो भी मैंने इसमें कुछ नई चीज़ें बताई होंगी उनको भी आपने एक बार गो थ्रू करना है और उनको अपने क्वेश्चंस को प्रैक्टिस के सेशन, जितने प्रैक्टिस आप कर रहे हो तो उसमें आपने अप्लाई करना है, ठीक है। और that is the end of the session. Thank you so much for your cooperation and please be sure to like this video and subscribe our channel. Thank you.